Today is twenty third October, Sunday, and this is your eighty fourth day of consistent study. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पहली चीज़ कि आज का आपका लाइफ पर्पस क्या है, आज आपको पढ़ना क्या-क्या चीज़ें हैं। दूसरा, जो आप लोगों ने मुझसे क्वेरीज पूछी थी जो कमेंट सेक्शन में यूट्यूब के, उन सबको मैं एड्रेस करूँगा। तो जिन भी लोगों को सिर्फ आज का लाइफ पर्पस चाहिए वो शुरू के पाँच मिनट में आपको बता दूंगा, फिर आप जाके पढ़ सकते हो। और जिन बच्चों की क्वेरीज थी वो बाद की वीडियो के लिए रुक सकते हैं। तो आज की जो वीडियो का ऑब्जेक्टिव है, ये लाइफ पर्पस आपका, वो नॉर्मल डेज से कुछ अलग होगा। जैसे आपका मंडे को हमेशा फुल टेस्ट डे होता है, आप मंडे को फुल टेस्ट देते हो, तो टेस्ट से पहले रिवीजन होना, फुल रिवीजन होना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि चौदह नवंबर से सोलह नवंबर तक आपका एग्ज़ाम होगा, उससे पहले, उससे एक दिन पहले आपका पूरा रिवीजन होना ज़रूरी है। मतलब आपके अंदर इतनी स्किल होनी चाहिए कि आप एग्ज़ाम से एक दिन पहले अपने टेम्पर को कंट्रोल करो, शांत रहो और पूरे दिन में सब चीज़ रिवाइज़ कर लो। तो इस चीज़ की आदत आपको अभी से डालनी पड़ेगी। तो अगर आपका मंडे को फुल टेस्ट है तो संडे को पूरा दिन आपको रिवीजन करना है और मंडे को सुबह से लेके शाम पाँच बजे तक आपको रिवीजन करना है। आप पाँच बजे के बाद ही टेस्ट दोगे, क्योंकि अगर आप सुबह ही टेस्ट दे दोगे तो ऐसा लगता है टेस्ट देने के बाद कि जैसे आ, कि बहुत कुछ हमने काम कर लिया और बाकी का दिन हो जाता है बेकार। तो इसलिए आप मंडे को जो फुल टेस्ट दोगे वो शाम के बाद ही दोगे, ताकि फिर पूरा सुबह से शाम तक आप पढ़ाई करो और तब जाके आप टेस्ट दो। और रिवीजन करने के बाद जब हम टेस्ट देते हैं तो हमारे मार्क्स में गेन देखने को मिलता है, जिससे आपको भी मोटिवेशन सा फील होगा। तो हमारा पूरा संडे का दिन जो होगा वो टेक्निकल के रिवीजन डे में जाएगा और मंडे का सुबह सुबह से शाम पाँच बजे तक का नॉन टेक्निकल के रिवीजन में जाएगा, ताकि हम पाँच बजे मंडे को टेस्ट दे के अपना हंड्रेड परसेंट अचीव कर सकें। तो आज आपको क्या-क्या चीज़ें रिवीजन करनी है वो देख लेते हैं। तो चौदह अक्टूबर से इक्कीस अक्टूबर तक टेक्निकल में जो भी मैंने टॉपिक दिए हैं आपको, आपको उन सबको रिवीजन करना है। अगर आप इलेक्ट्रिकल के या मैकेनिकल के स्टूडेंट हो तो चौदह अक्टूबर से इक्कीस अक्टूबर तक आपने जो भी चीज़ें रिवाइज़ की हैं, ठीक है, उन सबको, जो भी चीज़ें पढ़ी हैं उन सबको रिवाइज़ करोगे और आ, मतलब आज का पूरा दिन आपका उन्हीं चीज़ों में जाएगा। तो आप सिविल के स्टूडेंट हो तो मैं आपको टॉपिक्स बता देता हूँ जो आपको आज रिवाइज़ करने हैं। सोम के अंदर strength of material, transformation of stress, truss and bending stress. Soil के अंदर shear strength of soil, permeability, capillarity and effective stress, origin of soil and consolidation. उसके बाद हाइड्रोलॉजी इरिगेशन में आपको रन ऑफ वाला चैप्टर पढ़ना है, रन ऑफ हाइड्रोग्राफ वाला चैप्टर पढ़ना है और वाटर रिक्वायरमेंट्स ऑफ क्रॉप्स, ये इरिगेशन का टॉपिक है। एफएम के अंदर आपको properties of fluid and fluid dynamics पढ़ना है। सर्वे के अंदर आपको लीनियर मेजरमेंट एंड लेवलिंग पढ़ना है। अभी आप देख रहे हो तो ये बहुत बड़ी चीज़ लगेगी, लेकिन अगर आपने चौदह अक्टूबर से इक्कीस अक्टूबर तक हर दिन पढ़ाई की होगी जैसे मैंने बताया था, तो अभी आपको सिर्फ ये रिवीजन करना होगा, ठीक है। तो ये आपको इतनी बड़ी नहीं लगेंगी चीज़ें। एफएम के अंदर आपको properties of fluids and fluid dynamics, survey के अंदर आपको linear measurement and levelling, steel के अंदर आपको connection and compression member, transport के अंदर आपको geometric design and pavement design, BMC के अंदर आपको सीमेंट एंड कॉन्क्रीट, और आरसीसी में आपको introduction to LSM and WSM, design of slabs, और एनवायरनमेंट में आपको वाटर ट्रीटमेंट और एस्टिमेशन के आपने कुछ क्वेश्चन किए होंगे उनको रिवाइज कर लेना। तो जब हम रिवीजन करने बैठते हैं तो ये भी हमारे दिमाग में सवाल आता है कि क्या-क्या चीज़ें रिवीजन करें, रिवाइज़ करें। तो आज रिवीजन डे पे मैंने आपको एग्जैक्ट चीज़ें बता दी हैं कि कौन-कौन से चैप्टर आप रिवाइज़ करोगे। रिवीजन में वैसे ये होता है कि सुबह से शाम तक आपको सभी सब्जेक्ट रिवाइज़ कर देने चाहिए, लेकिन अभी आपकी स्टार्टिंग है तो आप एटलीस्ट जो जो आपने पढ़ा है पिछले दस दिन के अंदर उसको आप रिवाइज़ करोगे, उसको आप जल्दी से रिवाइज़ कर भी पाओगे। इसलिए मैंने सभी आपको चैप्टर्स बता दिए जो आपको रिवाइज़ करने हैं, मतलब ये एटलीस्ट ये तो आपको रिवाइज़ करने हैं आज पूरे दिन में। उसके बाद जब आप संडे को पूरा टेक्निकल रिवाइज़ कर दोगे, उसके बाद मंडे को आपको नॉन टेक्निकल रिवाइज़ करना है शाम पाँच बजे तक, और पाँच बजे पे के बाद जब आप टेस्ट दोगे तो आपको अपने मार्क्स में इंक्रीमेंट अपने आप दिखेगा। तो ये तो था आपका आज का लाइफ पर्पस। अब आते हैं कुछ क्वेरीज़ के ऊपर। मैंने यहाँ पे नाम हाइड कर दिया है प्रिवेसी के लिए, तो क्वेश्चन क्वेरीज लेते हैं आप सबकी। तो क्वेश्चन है कि भैया अभी सारे चैप्टर कंप्लीट नहीं हैं टेक्निकल के, तो जो ज़्यादा वेटेज के उनको कंप्लीट करके रखूं कि बाकी सब्जेक्ट का भी बेसिक कर लूं, ठीक है। तो अभी आप लोगों के पास टाइम बहुत कम है और ये जो स्ट्रेटजी बनाई गई है वो उसी को देख के बनाई गई है कि आप कम से कम टाइम में भी ज़्यादा से ज़्यादा अचीव कर सको। तो आपने जो बोला बिल्कुल सही है। अभी आपको स्टार्टिंग में जो मैं चैप्टर्स बता रहा हूँ वो सभी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं और उनसे क्वेश्चंस एक्सपेक्टेड होता ही होता है, एक या दो क्वेश्चन। तो आप सबसे पहले टेक्निकल को देखो, टेक्निकल के सिर्फ सबसे पहले वो सब चैप्टर कर लो, और जब आपके वो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हो जाएंगे, मैंने करीब बीस चैप्टर्स बताए हुए हैं आपको टेक्निकल के, जब आप ये बीस चैप्टर्स कर लोगे उसके बाद कुछ कुछ चैप्टर ऐसे होते हैं जिनका सिर्फ एक फॉर्मूला इंपॉर्टेंट होता है, उसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। जैसे स्टेबिलिटी ऑफ स्लोप्स वाला चैप्टर है, उसके अंदर S N is equal to C upon gamma H C factor of safety, ये चैप्टर ये फॉर्मूले से ही दो तीन बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। या फिर आपका जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी वाला चैप्टर क्वेश्चन होता है, मतलब फॉर्मूला होता है, उससे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। अब ये दो फॉर्मूले से आपका पूरा चैप्टर खत्म हो जाता है, तो इसलिए आपको पूरा चैप्टर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, बाकी आ, बाकी टॉपिक्स से भी उस चैप्टर के क्वेश्चन आ जाते हैं, लेकिन आप हर एक चीज़ नहीं कर सकते हो टाइम की शॉर्टेज की वजह से। तो आप सिर्फ वही चीज़ करोगे जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले तो आप ये बीस चैप्टर करोगे जो मैंने बताए हुए हैं, और उसके बाद आप पर्टिकुलर चैप्टर के जो चीज़ इंपॉर्टेंट है सिर्फ वो चीज़ करोगे, ठीक है। आइडियली आपको सब चीज़ें करनी है, लेकिन टाइम कम है तो इसलिए आप ये अप्रोच को यूज़ कर सकते हो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपने PREVIOUSYEAR दिया है, 113 नंबर आपके आए हैं, कट ऑफ 130 हैं आपके, और आप स्टार्टिंग से मॉक टेस्ट दे रहे हो, लेकिन आपकी मिस्टेक ये थी कि आपने एनालाइज नहीं किया। तो देखो, आपने खुद से बताया कि आपकी दिक्कत क्या थी कि आपने एनालाइज नहीं किया था, और ये बड़ी बात है। अगर आपने दो घंटे लगा के कोई टेस्ट दिया है और आपने उसको एनालाइज नहीं किया तो मतलब आपने उससे हंड्रेड परसेंट गेम नहीं, गेन नहीं किया। तो आपने एनालाइज नहीं किया तो अब एनालाइज करना स्टार्ट कर दो। आपको मैंने जो टेक्निकल पैकेज वाली टेक्निक बताई है उसका वो तरीका ही ये है। आप नॉर्मली टेस्ट देते हो दो घंटे का, लेकिन उसको एनालाइज नहीं करते हो तो उसका उतना फ़ायदा नहीं होता। ये जो टेक्निकल पैकेज वाली मैंने आपको टेक्निक बताई है उसके अंदर क्या होता है कि आप दो सौ क्वेश्चन की जगह आप पचास क्वेश्चन ही करते हो, लेकिन साथ में उनके सॉल्यूशंस भी देखते हो। तो ये जो पचास क्वेश्चन होते हैं, अगर आपने वो पचास क्वेश्चन किए तो आपको उन सबके सॉल्यूशन भी पता है साथ के साथ। पेपर में आपका, आपके साथ ये नहीं होगा कि आपने कोई क्वेश्चन किया था, आपको ये भी नहीं पता था कि यह सही है या गलत है, मतलब आपने टेस्ट में उसको क्वेश्चन को दिया, आपने फिर उसके बाद सॉल्यूशन भी नहीं देखा, उसका आंसर भी नहीं देखा। तो जब आप पेपर में होंगे, पेपर दे रहे होंगे, अगर वो क्वेश्चन सामने आ जाएगा तो बस आपको एक रिग्रेट होगा कि हाँ ये क्वेश्चन मैंने टेस्ट सीरीज़ में अटैम्प्ट किया था लेकिन मैंने इसका सॉल्यूशन नहीं देखा था। ऐसे ही टेक्निकल पैकेज वाली जो मैंने टेक्निक बताई है उससे आप क्वेश्चन भी करते हो और साथ में सॉल्यूशन भी देख लेते हो, तो आप वो चीज़ को अभी अप्लाई कर सकते हो। आगे आपने लिखा कि एनालाइज, और अब से आप एनालाइज करना स्टार्ट कर दोगे टेस्ट को तो बहुत फ़ायदा होगा आपको। दूसरा, रीजनिंग में नंबर कम आ रहे हैं, तो देखो रीजनिंग का जो ग्राफ होता है वो बिल्कुल स्ट्रेट होता है। रीजनिंग का ग्राफ होता है सीधा, कि जितनी आप मेहनत किया, जितना आपने एफर्ट किया, उतना आपको रिजल्ट मिल गया। जीके का ग्राफ जो होता है, एफर्ट और रिजल्ट कुछ नहीं पता कैसा जाएगा ग्राफ, ठीक है, ये डिपेंड करेगा कि आपने जो पढ़ा वो वहाँ पे आ गया कि नहीं आ गया। जबकि रीजनिंग में ये है कि एक ही टाइप के क्वेश्चन आने हैं, कुछ टाइप्स के क्वेश्चन आपको बताए हैं, उनको आप बार बार प्रैक्टिस कर लोगे, वैसा ही क्वेश्चन आएगा और आप वहाँ पे कर लोगे। रीजनिंग में दिक्कत सबसे बड़ी ये भी आती है कि उसके अंदर टाइम शॉर्टेज पड़ जाती है। मतलब अगर आपको एक घंटे की जगह रीजनिंग के लिए दो या तीन घंटे दे दिए जाएँ तो आप वो पचास के पचास क्वेश्चन कर दोगे। तो बात यहाँ पे यही आती है कि अगर आप डेली रीजनिंग करोगे, एक घंटा तो मिनिमम आपको रीजनिंग देना ही देना है, भले ही आपके चालीस नंबर आते हों, भले ही पैंतालीस नंबर भी आते हों डेली, लेकिन आपको इसको लाइटली नहीं लेना है, क्योंकि पचास में से पचास नंबर भी आप रीजनिंग में ला सकते हो, ठीक है। और रीजनिंग से आपके काफ़ी मार्क्स इंक्रीज़ होंगे। जीके जो है उतनी लॉयल नहीं है जितनी रीजनिंग है, तो जीके आप करते रहो थोड़ा बहुत जो भी आपको मैं बता रहा हूँ, लेकिन रीजनिंग को आप डेली एक घंटा करोगे, अगर आप कमज़ोर हो उसमें तो डेढ़ घंटे से दो घंटे भी दे सकते हो, तो उसमें आपका कुछ नुकसान नहीं होगा। नेक्स्ट बोला है कि शेयर योर interview एक्सपीरियंस। देखो इकतीस अक्टूबर को मेरा एग्ज़ाम है, तो मैं सोच रहा था कि अभी तैयारी में लगा रहा हूँ मैं, और उसके बाद मैं आपके लिए वीडियो बना दूँ, ठीक है। लेकिन इसकी मल्टीपल टाइम मुझे रिक्वेस्ट आ चुकी है, मैं बार बार बता चुका हूँ तब भी आ रही है। तो ऐसा करता हूँ, मैं सोच रहा था कि इकतीस अक्टूबर के बाद मैं एक अच्छी सी वीडियो बनाऊँगा जिसके अंदर सभी एस्पेक्ट कवर करूँगा कि interview में कैसे करना चाहिए, लेकिन शायद वो उतना काम का नहीं रहेगा, क्योंकि बीच में अगर जो आपका interview पहले ही हो गया तो आपकी किसी काम की नहीं रहेगी वो वीडियो। तो ऐसा करूँगा, आ, मतलब जैसे ही टाइम मिलेगा मुझे, मैं आप लोगों के लिए वो वीडियो बना दूँगा।
और बस उस वीडियो में एटलीस्ट मैं ये कवर कर दूंगा कि मेरे से क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए थे और मैंने क्या क्या आंसर दिए उनके, और आइडियल आंसर उनके क्या हो सकते हैं। सिर्फ ये मैं कवर कर दूंगा दो तीन मिनट की वीडियो के अंदर। तो मैं बना दूंगा आपके लोगों के लिए, इकतीस तारीख से पहले ही बना दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुझे डर लग रहा है, मतलब न्यूमेरिकल एंड प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चंस, मतलब सिंपल है कि न्यूमेरिकल सोल्व करने में दिक्कत आ रही है और सिर्फ फॉर्मूला मैंने याद कर लिया है, तो उनको मैं कैसे सोल्व करूं एग्ज़ाम में, मतलब उनसे क्वेश्चन कैसे सोल्व करूं। तो पहली बात तो ये मिथ को दिमाग से निकाल दो कि अगर आपने सिर्फ फॉर्मूले फॉर्मूले याद कर लिए तो आप वहाँ पे न्यूमेरिकल कर पाओगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। इवन बहुत छोटे से छोटा फॉर्मूला भी होता है ना, उसका भी क्वेश्चन आप नहीं कर पाओगे, बहुत कम चांसेस हैं कि कर पाओगे। तो सिर्फ फॉर्मूला याद करना सब चीज़ नहीं होता। हाँ, फॉर्मूला याद होना चाहिए, लेकिन उसके एटलीस्ट आपने पाँच छः क्वेश्चन आपने सोल्व किए होने चाहिए आपके। अब डर किस चीज़ से लगता है, एंग्जाइटी किस चीज़ से होती है? जब आपको नॉलेज कम होती है या फिर आपकी उस चीज़ में महारत हासिल नहीं होती है। तो आपको महारत तो हासिल नहीं करनी है, लेकिन आप ये प्रैक्टिस से चीज़ें कर सकते हो। अब जैसे मैं आपको बताता हूँ कि न्यूमेरिकल सौ तरह के हैं आपके, आपको करने कौन से न्यूमेरिकल हैं, क्योंकि टाइम बहुत कम रह गया है। जैसे कि मैंने कल बताया था, टेक्स्ट बुक के अंदर जब आप जाओगे, आप सब्जेक्ट वाइज टेस्ट दे सकते हो। सब्जेक्ट वाइज टेस्ट में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वही सब आते हैं। अगर उसके अंदर न्यूमेरिकल आया, आपको जिस भी सब्जेक्ट के न्यूमेरिकल से डर लगता है, आप वो सब्जेक्ट पे जाओ टेक्स्ट बुक के अंदर और उसके जो क्वेश्चन है सोल्व करो। आपने न्यूमेरिकल देखा, उसको सोल्व किया अपने आप से। सोल्व करने के बाद जब उसका सॉल्यूशन आ गया तो ऊपर लिखा आएगा कि इतने परसेंट बच्चे इसको कर पाए हैं। अगर जैसे मैंने रूल बताया कि अगर चालीस परसेंट से ज़्यादा ऐसे बच्चे थे जिन्होंने उस न्यूमेरिकल को सोल्व कर लिया था, तो वो आपको न्यूमेरिकल जो है वैसा ही न्यूमेरिकल आपको एक दो और करने पड़ेंगे, या फिर उसको लिख लेना, ठीक है, और एक दो बार फिर से ट्राई करने की कोशिश करना। तो मतलब जो आपके शॉर्ट नोट्स में आप थ्योरी और फॉर्मुलेज की बना रहे थे, उसमें आपको ये न्यूमेरिकल भी डालना पड़ेगा अपने शॉर्ट नोट्स में। और जब भी आप शॉर्ट नोट्स अपने रिवाइज करो तो आपको ये न्यूमेरिकल खुद से सोल्व करने की कोशिश करनी है। तो देखो, सिंपल सी बात इतनी है कि बहुत सारे न्यूमेरिकल आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, आप अभी सभी नहीं कर सकते, ठीक है, सौ तरह के न्यूमेरिकल होंगे, अभी आप सभी नहीं कर सकते क्योंकि टाइम बहुत कम है। लेकिन जितने आपके सामने आए बीस न्यूमेरिकल भी अगर जो आपने सोल्व कर लिए तो चांसेस हैं कि एटलीस्ट अभी जितनी बुरी हालत है उससे तो थोड़ी बेटर होगी, ठीक है। तो सिंपल सा मेरा भी फंडा यही है कि हमें सब कुछ नहीं करना है क्योंकि टाइम बहुत कम है, सब कुछ करने जाते हैं तो एंग्जाइटी और आ जाती है, हम कुछ भी नहीं कर पाते हैं। तो इतना बड़ा ना करके अगर हमने इतना भी किया, ठीक है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होने वाला, लेकिन कुछ तो आपके अंदर ऐड हुआ, ठीक है। ये ऐड ऑन करने की चीज़ है कि आप धीरे धीरे ऐड ऑन करोगे तो सारी चीज़ें हो जाओगे, हो जाएगी। लेकिन आप सोचो कि सारा ही मैं एक साथ कर लूँ तो ये कभी पॉसिबल नहीं है।
ठीक है, जब आप कुछ करते हो तो आपको फिर मोटिवेशन मिलता है, तब आप और करने की कोशिश करते हो। इसलिए स्मॉल स्मॉल स्टेप्स लो, धीरे धीरे न्यूमेरिकल्स को सीखो। जिस तरह से मैंने बताया इस तरह से करोगे तो ज़्यादा आसान होंगी चीज़ें, क्योंकि आप एक दिक्कत और होती है, जैसे आपने न्यूमेरिकल देखा और उसका सॉल्यूशन है बहुत बेकार सा, मतलब बहुत बड़ा फॉर्मूला, बहुत बड़ा सॉल्यूशन उसका, तो आप डर जाते हो। इसलिए मैंने आपको बताया कि अगर कोई न्यूमेरिकल ऐसा है जिससे सिर्फ पाँच परसेंट ही बच्चे सॉल्व कर पाए हैं तो बिल्कुल छोड़ दो उसको, कोई करने की ज़रूरत नहीं है। न्यूमेरिकल इतने सारे हैं जो बेसिक न्यूमेरिकल हैं वो आपको आने चाहिए, पहले उनको सीख लो। ये पाँच परसेंट दस परसेंट वाले बाद में करना। थंब रूल यही है कि चालीस परसेंट से ज़्यादा बच्चे अगर किसी न्यूमेरिकल को कर पा रहे हैं तो उसको आपको सीखना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टेक्निकल के क्वेश्चन कितने परसेंट PREVIOUSYEAR से रिपीट होते हैं। तो इसका इंटरेस्टिंग आंसर सा आंसर एक ये है कि ये मानो कि अगर पी वाई क्यू, ऐसा मानो कि पी वाई क्यू अगर रिपीट हो गए, ठीक है, मान लो कोई भी आपके पास कोई भी आपके पास शिफ्ट है उसके अंदर बीस से तीस क्वेश्चन भी अगर रिपीट हो गए पी वाई क्यू के, तो समझ लेना उस आ, उस शिफ्ट की जो नॉर्मलाइजेशन के बाद जो मार्क्स हैं या तो वो कम हो जाएंगे या फिर दूसरी शिफ्ट के जो मार्क्स होंगे वो बढ़ जाएंगे। तो इसमें आप सोच सकते हो कि अगर पी वाई क्यू रिपीट होते भी हैं तब भी नुकसान ही होता है। हाँ, लेकिन ये ज़रूरी है कि जितने भी पी वाई क्यू हैं उनसे रिलेटेड कॉन्सेप्ट जो थे उनसे ही क्वेश्चन आने वाले हैं, ये हंड्रेड परसेंट है। मतलब सत्तर से अस्सी परसेंट क्वेश्चन जो होंगे वो जो आपके पास पी वाई क्यूज़ है ना उनके कॉन्सेप्ट के ऊपर ही बेस्ड होंगे। बीस परसेंट क्वेश्चन ऐसे होंगे जो अलग से नए कॉन्सेप्ट्स के ऊपर आपसे पूछ लिए जाएंगे या फिर किसी फैक्ट के ऊपर पूछ लिए जाएंगे। ठीक है, तो की क्या है कि ये है कि आपको पी वाई क्यू तो तैयार करके रखनी ही है। ठीक है, कि पी वाई क्यू रिपीट हुआ तो उसको करना है, प्लस जो कॉन्सेप्ट हैं जिनके ऊपर पी वाई क्यू बेस्ड हैं उनको भी अच्छे से समझना है। ठीक है, पी वाई क्यू आया तो तो उसको आप कर ही दोगे, और पी वाई क्यू नहीं आया उसका कॉन्सेप्ट आया तो आपको अच्छे से सीखा होना चाहिए वो कॉन्सेप्ट। ठीक है, बाकी जो आपका क्वेश्चन है इसका आपको आइडिया तभी लग जाएगा जब आप वो पी वाई क्यू की बुक देख लोगे। अगर नहीं है तो मंगा लेनी चाहिए थी आपको, मंगा लेना उसको अभी बहुत फ़ायदा होगा। नहीं है तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जो नीचे है वहाँ से भी आप जाके उस उस बुक को ले सकते हो। ठीक है, मैंने पीडीएफ अपलोड की हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि how to prepare for interview, मेरा पीडब्ल्यूडी का interview है। देखो, interview का आ, मैंने एक लेक्चरार का interview दिया था तो उसके अंदर मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया हुआ है, तो आप पहले तो उसको देख लो वीडियो को। दूसरा आ, मैंने उसके अंदर कि आपको कैसे बन के जाना है, हाव भाव कैसे होने चाहिए, ठीक है, ये सब चीज़ें मैंने उसके अंदर कवर की है, तो वो सब आप देख सकते हो उस वीडियो के अंदर। प्लस अगर आपका टेक्निकल का interview है तो ज़्यादा गाइडेंस वाइडेंस में मत जाना। सिंपल सी बात इतनी है कि कुछ सब्जेक्ट जो आप वहाँ पे बोलने वाले हो कि जैसे आपका आपसे आपसे हमेशा पूछते हैं, ठीक है, कि आपका कौन सा सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग है, तो जो आप बोल रहे हो उसको जस्टिफाई आपको करना है। अगर आपने वहाँ पे बोल दिया कि सोम और सॉइल मेरे अच्छे हैं सब्जेक्ट, तो आपको सोम और सॉइल की बहुत अच्छे से नॉलेज होनी चाहिए। और ओवरऑल आपको आ, मतलब वो टर्म्स पे बात करते हैं कि एक कोई टर्म पूछ लेंगे, उसका पता होना चाहिए आपको, ठीक है। किसी किसी को डीप में ही पूछ लेंगे। आ, कहने की बात यह है कि हाँ, जैसे आ, मैं अपना interview का अगर जो थोड़ा सा एक्सपीरियंस बताऊँ लेक्चरर वाले का, मैंने वहाँ पे सभी सब्जेक्ट्स के नाम बोल दिए थे, लेकिन माइनर सब्जेक्ट्स मुझे आने आते नहीं थे, जैसे रेलवे और एयरपोर्ट। तो मैंने जब सब सब्जेक्ट के नाम बोल दिए तो पहले मेंबर ने तो उनसे पूछा, लेकिन जो दूसरा मेंबर था उसने रेलवे और एयरपोर्ट से ही मेरे से पूछा। तो की ये है कि आपको सभी सब्जेक्ट एटलीस्ट उनकी बेसिक टर्म्स पढ़ के जानी है, ठीक है। और टेक्निकल ही आपको 90% अपना टाइम देना है टेक्निकल के ऊपर। जीके के ऊपर ज़्यादा ध्यान मत देना, थोड़ा बहुत करंट अफेयर पढ़ लेना, लेकिन ज़्यादा हेडेक मत लेना। अगर आप जीके का क्वेश्चन नहीं भी बता पाओगे और वहाँ पे सॉरी बोल दोगे तो कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। ऐसी कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है उनकी कि आप टेक्निकल होने के बाद आपको ये सब चीज़ें पता हों, ठीक है। अगर आपको पता होंगी तो बहुत अच्छी बात होगी, नहीं पता तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपको टेक्निकल का सब पता होना चाहिए। सो, आज के लिए वीडियो को इतनी ही रखते हैं। That's all for this video. कल को बाकी की बची हुई क्वेरी लेंगे, ठीक है। So thank you.